हेलो दोस्तों, आज मैं आपके पास लाया हूँ हिडन spy camera. तो देख सकते हैं ये यूएसबी कैमरा है, ये बहुत ही छोटा साइज़ का है और इसका जो पिक्चर क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया है। पावर बैंक या मोबाइल के जो चार्जर है उससे कनेक्ट कर सकते हैं।
ये जो spy camera है वो इतना सा है, देख सकते हैं। और ये जो spy camera है ये दो मेगापिक्सल का है और इसके इसके साथ आता है आपका जो है माइक्रो एसडी का स्लॉट, देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कैमरा जो है वो यहाँ पे है और ये फ्लेक्सिबल भी है, ठीक है। तो दोस्तों ये Wi-Fi camera है, इसमें आप रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो, फ़ोन से भी देख सकते हो। अगर आप इसमें जो है इंटरनेट प्रोवाइड कर दोगे तो वर्ल्ड की कहीं पर भी बैठ के आप देख सकते हो। तो इसे लगाना और इसे जो सेटिंग करना, इसका इंस्टॉलेशन करना बहुत ही ईजी है। देख सकते हैं इसमें कोई बैटरी नहीं है इनबिल्ट, तो इसको आप जो है पावर बैंक से भी चला सकते हो या किसी तरह का चार्जर से भी चला सकते हो। तो इस तरह का पावर बैंक में आप इसे लगा सकते हो, लगा के भी इसे पावर दे सकते हो, या दूसरा जो आपका जो मोबाइल का चार्जर होता है उसमें भी इस तरह का चार्जर आप यूज़ कर सकते हो। तो इसमें जो है दोस्तों वन से टू एम्पियर का चार्जर आप यूज़ कर सकते हो। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे लिखना है वी थ्री एट्टी, ठीक है। यहाँ पे देखिए वी थ्री एट्टी यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे पहला वाला जो आपका ऐप आएगा ये वाला देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने इंस्टॉल करके रखा है, तो सिर्फ इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे ये वाला ऐप जो है आपको यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ऐप जो है वो इंस्टॉल कर लिया था। तो यहाँ पे I have read and agree, तो यहाँ पे जितना भी आपका एक्सेस आएगा उसे एग्री कर देना है। तो देखिए यहाँ पे need to access additional permission, तो यहाँ पे कुछ परमिशन मांगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कंफर्म कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जो आपका डिवाइस का फोटोज़ है, गैलरी है, उसका अलाउ मांगेगा, तो यहाँ पे अलाउ कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अलाउ कर दिया है। उसके बाद ये चालू हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे स्किप करना है, उसके बाद ट्राई, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लॉगिन रजिस्टर, ठीक है। बाद आपको यहाँ पे इस तरह से या अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये रहा हमारा डिवाइस, तो डिवाइस को यहाँ पे लगाना है, ठीक है। तो देखिए डिवाइस में यहाँ पे हमारा एलईडी जो है वो जल रहा है, ठीक है। यहाँ पे रेड कलर का एलईडी देखिए, यहाँ पे रेड कलर का जो है एलईडी जल रहा है। तो दोस्तों पहले आपको बता देते हैं यहाँ पे ये जो कैमरा होता है hidan camera, इसे आपको एक बार रीसेट करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं छोटा सा होल होता है यहाँ पे, यहाँ पे आपको एक बार जो है एक बार यहाँ पे दबा के कुछ देर के लिए छोड़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी देर दबाने पर देखिए यहाँ पे ब्लू कलर का इंडिकेटर जो है वो जल रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ब्लू कलर का इंडिकेटर जल के रेड हो गया है। तो यहाँ पे इस तरह से इसे रखते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे लॉगिन रजिस्टर करके लिखा हुआ है। तो यहाँ पे ट्राई विथ एन अकाउंट, यहाँ पे रजिस्टर ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिए। पहले क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कंट्री ओरिजिन आया है। तो यहाँ पे रजिस्टर विथ मोबाइल नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे रजिस्टर विथ मोबाइल नंबर करना है। तो यहाँ पे आपको जो है अपना जो कंट्री है उसे सिलेक्ट करना है, मोबाइल नंबर का कोड है तो यहाँ पे डाल दिया। और यहाँ पे देख सकते हैं नंबर आ चुका है। तो यहाँ पे आप कंट्री ऑफ ओरिजिन जो है यहाँ पे इंडिया नहीं आएगा, तो यहाँ पे आप एशिया डाल देना, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे इंडिया का नंबर डाला है लेकिन यहाँ पे इंडिया नहीं आएगा, तो यहाँ पे आपको जो है एशिया डालना है। उसके बाद आपका मोबाइल का जो नंबर है उसे डालना है। तो यहाँ पे देखिए मेरा जो ये वाला नंबर है तो इसे हम डाल देंगे। तो यहाँ पे क्लिक करना है।
तो ये वाला नंबर मैंने डाल दिया, ठीक है। तो यहाँ पे पहले जितना भी नंबर है, है उसे हटा देना है। तो देखिए यहाँ पे आपका जो दस डिजिट का नंबर है उसे यहाँ पे देना है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट करने के बाद आपका नंबर पे एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, ठीक है, इसी नंबर पे जो आपका फ़ोन के साथ है। तो यहाँ पे वेरिफिकेशन जो कोड आएगा वो यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वेरिफिकेशन कोड आ गया है, देख सकते हैं यहाँ पे वेरिफिकेशन जो कोड है वो आ चुका है। तो यहाँ पे ओपन करते हैं तो देखिए यहाँ पे seven double four six eight four, seven double four six eight four, ठीक है, यहाँ पे तो इसे डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे नेक्स्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे ये लोडिंग हो रहा है। तो यहाँ पे एक आपको पासवर्ड मांगेगा, तो यहाँ पे आपको एक पासवर्ड देना है। तो यहाँ पे मैं जो पासवर्ड है वो अपने नाम का दे देता हूँ। तो यहाँ पे P R I T A M, Pritam मेरा नाम है। तो यहाँ पे मैंने इसका पासवर्ड जो है वो दे दिया है। तो यहाँ पे कह रहा है कुछ और देना है, तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर यहाँ पे दे देते हैं, ठीक है। तो इसे कॉपी कर लेते हैं, आप इसे कॉपी भी कर सकते हो या यहाँ पे फिर से टाइप कर सकते हो। तो यहाँ पे भी फिर आपको देना होगा P R I T A M one two three four, ठीक है। तो यहाँ पे शो कर देता है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया है, कंफर्म करना है, ठीक है। तो यहाँ पे कंफर्म नहीं होगा क्योंकि इसके आगे या पीछे आपको एक डिजिट या एक जो है कॉलम देना होगा। तो यहाँ पे मैं हैश दे देता हूँ और यहाँ पर भी मैं एक हैश दे देता हूँ। तो देखिए मेरा जो पासवर्ड है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप इसका स्क्रीनशॉट जो है ले लेना, नहीं तो भूल सकते हो, क्योंकि ये पासवर्ड आपको इसलिए देना है ताकि आपका वाईफाई से अगर ये वाला डिवाइस कनेक्ट हो, अगर कोई आपका वाईफाई से कनेक्ट होगा तो इसका एक्सेस ले सकता है, इसलिए ये पासवर्ड जो जानेगा वही आपका कैमरा का एक्सेस ले सकता है। तो यहाँ पे कंफर्म कर दीजिए। तो ये था सिंपल सा हमारा रजिस्ट्रेशन। तो रजिस्ट्रेशन देख सकते हैं हमारा कंप्लीट हो गया है। दोस्तों रजिस्टर करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। लॉगिन पे यहाँ पे जो है आपका मोबाइल का जो नंबर है उसे दे देना है। उसके बाद पासवर्ड जो है मैंने डाला था, आपको दिखा देते हैं, P R I T A M, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दे दिया है वन टू थ्री फोर। उसके बाद मैंने हैश दिया था, तो यहाँ पे मैंने पासवर्ड जो है वो सेट कर दिया है। आपका कंट्री ऑफ ओरिजिन जो है उसे सिलेक्ट करना है। तो ये मैंने यहाँ पे इंडिया किया था तो कर दिया है। लॉगिन करते हैं। तो लॉगिन करने के बाद दोस्तों देखिए आपका जो डिवाइस है, मतलब आपका जो इंटरफेस है वो ओपन हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड डिवाइस करके आ रहा है, तो यहाँ पे क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिखा रहा है कि आपका रिकॉर्डिंग वीडियो जो होगा वो इस फ़ोन पे भी हो सकता है, इसलिए अलाउ करना है। तो मैंने यहाँ पे अलाउ जो है वो कर दिया है। देखिए यहाँ पे आपका जो है क्यू आर कोड मांग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्यू आर कोड अगर नहीं है तो यहाँ पे ऐड डिवाइस आईडी, तो आईडी भी यहाँ पे आप जो है डाल सकते हो। यहाँ पे देख सकते हैं वाईफाई जो है, वाईफाई को ओपन कीजिए। यहाँ पे देखिए ये वाला जो डिवाइस होता है, हमारा जो कैमरा होता है, इसका वाईफाई मिलेगा। देखिए यहाँ पे मेरा जियो फाई है जो चल रहा है अभी वाईफाई। तो उसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा ये वाला जो डिवाइस होता है इसका वाईफाई। तो यहाँ पे इसे क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया है, देखिए क्लिक कर दिया है। उसके बाद इसे बैक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे वाईफाई का नाम देख लीजिए। यहाँ पे देखिए मेरा जो वाईफाई का नाम है वो यहाँ पे है four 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 nine double nine double zero, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है four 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 double nine double zero, तो यहाँ पे क्लिक कर देना है, तो कंफर्म कर देना है। तो यहाँ पे डिवाइस का नाम आप क्या दोगे, तो यहाँ पे होम सिलेक्ट कर देते हैं, तो फिनिश कर देते हैं। तो ये वाला वाईफाई का देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है four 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 double nine double A, तो ये वाला आईडी ही आपको वहाँ पे डालना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला आईडी डालने से आपका जो है कैमरा इसके साथ मैच हो जाता है या कॉन्फ़िगर हो जाता है। तो यहाँ पे क्लिक करते ही आपका जो फुटेज है वो दिखने लगेगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे फुटेज जो है वो दिखने लगेगा। तो आपको एक बार दिखा देते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे वीडियो कर रहा हूँ और इसका वीडियो का क्वालिटी देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया है, एचडी क्वालिटी में है। तो दोस्तों हमारा कैमरा जो है वो बढ़िया काम कर रहा है, देख सकते हैं। यहाँ पे मैं वीडियो शूट जो कर रहा हूँ वो यहाँ पे फ़ोन पे कर रहा हूँ। तो यहाँ पे कैमरे को जो है मेरे और थोड़ा सा कर देते हैं क्योंकि ये एडजस्टेबल कैमरा है, तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे सेट कर दिया, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन बड़ा करने के लिए एक टिक मार्क है, तो यहाँ पे क्लिक करते हैं। तो इससे देखिए यहाँ पे हमारा जो ये फुटेज है ये बड़ा हो चुका है। देखिए यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पे जो है आप जूम कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे आप जूम कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो ये वाला कैमरा का क्वालिटी है ये दो मेगापिक्सल का है, सिर्फ इसमें जो है night vision नहीं है। तो इसे बाहर की ओर घुमा के दिखाते हैं आपको थोड़ा सा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे घुमाने पर इसका फुटेज जो है ये कुछ इस तरह से है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका क्वालिटी भी बहुत ही बढ़िया है, ठीक है। देखिए यहाँ पे बाहर का जो घर का बाहर का जो पिक्चर है वो भी दिख रहा है। तो यहाँ पे इस तरह से आप इसे जो है ठीक कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो इसे बैक कर देते हैं। इसमें फीचर्स देखिए दोस्तों, यहाँ से आप फोटो खींच सकते हैं। तो यहाँ पे अगर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे जो है आप फोटो शूट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों वीडियो रिकॉर्डिंग, आप यहाँ पे वीडियो को जो है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं, डायरेक्ट फोन पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें इनबिल्ट एक माइक है, ठीक है। तो यहाँ पे जितना भी आपका इस कैमरे के सामने बातें होगा वो आपको सुनाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पे वो आपका ये जितना भी बातें होगा वो सुनाई देगा। तो यहाँ पे सेट कर देते हैं इसे। उसके बाद देखते हैं इसमें और क्या क्या फीचर्स है। तो यहाँ पे एक बार जो है बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद आपको रिप्ले का ऑप्शन मिलेगा। रिप्ले का मतलब होता है दोस्तों, अगर आप यहाँ पे एच डी कार्ड डालोगे, ठीक है, तो आप इस एच डी कार्ड को कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे क्लाउड का ऑप्शन भी है, आप यहाँ पे क्लाउड भी चूज़ कर सकते हो। क्लाउड चूज़ करने से ये होता है, आपका मान लीजिए ये वाला डिवाइस कोई चोरी कर लेता है, लेकिन आपका जो वीडियो फुटेज है वो क्लाउड में मतलब इंटरनेट में रह जाएगा, आप कहीं भी आप इसे देख सकते हो, ठीक है। तो इस इसे ही क्लाउड कहते हैं। तो माइक्रो एच डी का ऑप्शन भी है, अगर इसमें एच डी कार्ड होगा तो इसमें एच डी कार्ड शो करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एच डी कार्ड से वीडियो डाउनलोड कर सकते हो, फोटो डाउनलोड कर सकते हो। तो इसे फिर से बैक करते हैं। तो देखिए हमारा कैमरा अभी ऑन है, जो वीडियो है अभी चल रहा है, रिकॉर्डिंग भी हो रहा है। तो यहाँ पे सेटिंग पे आपको जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको देखिए यहाँ पे कुछ ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे जनरल है, आपका नेटवर्क का जो नाम है देखिए यह है, यहाँ पे ये वाला नाम आया है एम बी, ये आपका जो है यहाँ पे वाईफाई मोड है, स्टेशन मोड, ठीक है। तो यहाँ पे वाईफाई स्टेशन मोड जो है यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपका लोकल जो वाईफाई होता है उसमें से अगर आप ये कनेक्ट कर दोगे तो ये ऑनलाइन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे प्लीज़ सिलेक्ट वाईफाई करके आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए मेरा जो वाईफाई है वो यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे वाईफाई का पासवर्ड डालेंगे। तो वाईफाई का पासवर्ड डालने के बाद आपका जो ये डिवाइस है ये ऑनलाइन हो जाएगा। आप वर्ल्ड का कहीं पर भी बैठ के इसे देख सकते हो। मैंने यहाँ पे अपना जियो फाई जो है उसका पासवर्ड दे दिया है, तो यहाँ पे सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद मेरा जो ये डिवाइस है ये ऑनलाइन हो जाएगा, ठीक है। तो ऑनलाइन हो जाएगा। तो यहाँ पे अभी जो ये फ़ोन के साथ कनेक्ट है, ठीक है, तो यहाँ पे फ़ोन के साथ जो कनेक्ट है इसे जो है ऑफ कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये पहले तो वाईफाई से कनेक्ट था, तो इसे ऑफ कर देते हैं और यहाँ पे डाटा जो डाटा जो है इसे यहाँ पे चालू कर देते हैं। तो दोस्तों वाईफाई मैंने ऑफ कर दिया है। ऑफ करने के बाद आपका फिर से कैमरा जो है यहाँ पे आना है। तो देखिए यहाँ पे कनेक्टिंग दिखा रहा है, ठीक है, मतलब वाईफाई के साथ ये कनेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए मेरा किन कोई भी वाईफाई यहाँ पे नहीं चल रहा है, सिर्फ डेटा चल रहा है। तो यहाँ पे सिंपल सा आपका यहाँ पे कनेक्टिंग दिखा रहा है, तो यहाँ पे क्लिक करना है। तो दो या तीन सेकेंड लोडिंग का टाइम लेगा। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरा जो जियो फाई से ये कनेक्ट है ये बहुत ही अच्छे से आपको सर्व कर रहा है, ठीक है। दोस्तों ये जो है ये बिल्कुल जो है आपका मोबाइल के इंटरनेट से चल रहा है। देखिए यहाँ पे इंटरनेट है, कोई वाईफाई नहीं है, लेकिन ये जो है ये मेरा इंटरनेट से कनेक्ट है, ठीक है। तो इसे आप कहीं भी बैठ कर दे सकते हैं, वर्ल्ड की कहीं पर भी बैठ कर दे सकते हैं। तो इसका देख सकते हैं क्वालिटी बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरह से आप इसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और इसे hidan camera हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं। इसका क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।